यह है 2024 की प्लेटिना जो कि आपको 100 सीसी में मिल जाएगी। 2024 में क्या माइलेज, क्या प्राइस और क्या नई अपडेट आई है वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो टॉप टू अपडेट आई है वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके जो टैंक है उस पर आपको प्लेटिना गोल्डन कलर से लिखा हुआ मिल जाएगा। ग्राफिक्स चेंज हो चुके हैं 2024 में प्लेटिना के। फ्रंट का जो बाइजर है उसमें आपको 35 वॉट का हेलोजन हेडलैम्प मिल जाता है, कंपनी फिटेड इंडिकेटर मिल जाएंगे और एलईडी स्ट्रिप आपको मिल जाएगी जो कि 2023 में भी मिल रही है। अब अगर फ्रंट टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो एटी हंड्रेड सेवनटीन की फ्रंट टायर प्रोफाइल रहेगी इस बाइक की। और इसके जो अलॉय व्हील हैं वो आपको वैसे ही मिल जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा चेंज किया गया अलॉय व्हील में इसके। उसके बाद कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम के साथ ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं फ्रंट में। अब अगर बात की जाए 110 सीसी की प्लेटिना की तो उसमें आपको डायमंड कट अलॉय व्हील मिलेंगे, डिस्क मिल जाएगा उसमें आपको, इसमें डिस्क नहीं मिलेगा। फाइव इसमें आपको फोर गियर मिल जाते हैं, 110 सीसी में फाइव गियर मिल जाएंगे। Side stand cut off sensor मिलता है आपको, middle stand fully cover chain set मिल जाएगा। 100 सीसी की ये बाइक है और एक्स्ट्रा कंफर्ट के साथ आपको मिल जाती है काफ़ी लंबी सीट, ग्राफिक्स चेंज मिलेंगे इसमें आपको, इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको एनालॉग मिल जाएगा इस बाइक में। ये बाइक आपको ई ट्वेंटी फ्यूल से लेस मिलेगी और फ्यूल टैंक कैपेसिटी 10.5 लीटर की रहने वाली है और माइलेज आपको 65 प्लस का मिल जाता है। अगर इस बाइक को कंपेयर करा जाए हीरो स्प्लेंडर के साथ तो 100 सीसी में स्प्लेंडर रहेगी, 100 में ये रहेगी, ये 65 का माइलेज देती है और स्प्लेंडर आपको 50 के आसपास या 55 के आसपास का माइलेज देती है। तो मेरे हिसाब से स्प्लेंडर के मुकाबले अगर लुकिंग को चेंज कर दिया जाए तो ये बाइक आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट रहेगी। रियर टायर प्रोफाइल आपको 80 117 की मिल जाती है ड्रम ब्रेक के साथ। रियर वाले suspension SOS with nitrox canister वाले रहेंगे। वहीं पर आपको काफ़ी बड़े ग्राफिक्स मिलेंगे, ग्रैब हैंडल मिल जाता है, नॉन रोल वाली टेल लाइट मिल जाएगी। अब अगर इसके इंजन की बात की जाए तो 110 सीसी का DTSI air cooled single cylinder engine मिलता है जो कि BS six two point और ई ट्वेंटी फ्यूल से लेस रहने वाला है। ये bike max power 8.60 PS और मैक्स टॉर्क 9.81 NM generate करती है। फोर गियर में मिलेगी, 10.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी, जैसे कि मैंने आपको बताया था। फ्रंट वाले सस्पेंशन जो रहने वाले हैं वो हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक टाइप रहने वाले हैं विद 135 mm ट्रेवल के साथ। अब फुल्ली मेटल का एग्जॉस्ट मिलता है, नॉर्मल वाले फुटरेस्ट मिल जाते हैं जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। तो अब बात की जाए अगर इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल की तो आपको फुल्ली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है जिसमें आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा और आपको फ्यूल वगैरह देखने को मिल जाएगा, वही नॉर्मल वाले स्विचेस मिल जाएंगे। सिंगल इसमें आपको लेग गार्ड मिलेगा जो कि फिलहाल इंस्टॉल नहीं है। ये बाइक आपको पेट्रोल टी के साथ मिलेगी। अब अगर बात की जाए इस बाइक के विथ की तो आपको 713 mm की इसकी विथ मिल जाएगी, लेंथ 2006 mm की मिलेगी और इस बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 190 mm की मिलती है, तो बहुत बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगी आपको, बैठ के नीचे नीचे फील नहीं होगा। कर्ब वेट इसका 123 केजी का रहेगा और व्हील बेस इसका 1255 mm का रहेगा।
लेंथ इस बाइक की 2006 की बताई थी और हाइट आपको 1100 mm की मिल जाती है, मतलब 1100 mm की मिल जाएगी। अब अगर स्प्लेंडर से इसे कंपेयर किया जाए तो ये आपके लिए बेटर ऑप्शन है अगर आप डेली यूज़ के लिए लेना चाहते हैं, क्योंकि माइलेज और पॉकेट फ्रेंडली दोनों रहेगी। ये स्प्लेंडर का ये है कि वो थोड़ा मॉडिफाई होकर बहुत बढ़िया लग जाती है, इसका जो है वो मॉडिफाई कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर आप डेली फैमिली टाइप बाइक ले रहे हैं तो ये बाइक आपके लिए 2024 में बेटर ऑप्शन है मेरे हिसाब से। तो आप बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में कैसी लगी आपको ये बाइक।